दोस्तों, Pushkar mela बहुत ही ज़बरदस्त चल रहा है और कल मैंने जब अपने पंजाब के घोड़ों का वीडियो दिखाया था, उसमें एक नुकरी हाइट वाली बच्ची को बहुत सारे लोग घेरे खड़े थे। आज मैंने उस बच्ची को पकड़ लिया है <laughs> आपको दिखाने के लिए और हमारे साथ इस बच्ची के मालिक हैं शाहरुख जी। शाहरुख जी, पूरा नाम बताइए और कहाँ से हैं आप?
गुरुदेव भाई, मेरा नाम मोहम्मद शाहरुख खान है।
मोहम्मद शाहरुख खान, बहुत अच्छा।
हाँ जी, और मैं महू मध्य प्रदेश से हूँ।
एमपी से हैं आप?
एमपी से इंदौर से बिल्कुल करीब।
जी, वेरी नाइस।
मतलब है तो इंदौर से ही, हमारा ज़िला इंदौर ही है।
जी,
और ये बच्ची है बर्क बर्क।
बर्क। तो ये बच्ची मैं जल्दी से दूर से एक बार एक फिर अब बात करता हूँ अपने दोस्तों को, ये बच्ची दिखा दूँ। दोस्तों, इस बच्ची का नाम है बरक और मोहम्मद शाहरुख खान जी आए हैं एमपी इंदौर से, पुष्कर में इस बच्ची को लाए हैं और बहुत ही बड़ी हाइट की ज़बरदस्त बच्ची है और पूरा मेला रोक रखा है इस एक बच्ची ने। जितने भी घोड़ों को, अश्वों को प्रेम करने वाले लोग हैं, इस बच्ची को बहुत पसंद कर रहे हैं, क्योंकि आप देख रहे हैं 68, लगभग 68 इंच की ये बच्ची है और मेरी भी आज की ये फेवरेट घोड़ी बन चुकी है पुष्कर मेले में। तो शाहरुख भाई से पूछते हैं आगे की जानकारी, किस घोड़े की बच्ची है ये?
गुरुदेव भाई, ये दिलशेर काकी की है।
ओ वाह, हाँ, एक बहुत ही फेमस नुकरा घोड़ा है जो अच्छे अच्छे रिजल्ट पैदा कर रहा है, दिलशेर काकी, उसकी बच्ची है।
हाँ जी, बेस्ट रिजल्ट होगा उसका ये।
<laughs> तो ये आपने अपने फार्म पे पैदा हुई है ये?
नहीं भाई, ये मैंने माघी के मेले से ली थी आज से तीन साल पहले, पंजाब।
मुक्तसर पंजाब, मुक्तसर पंजाब से माघी मंडी में खरीदी थी। कितनी बड़ी थी तब ये?
भाई ये नाइन मंथ्स की थी,
अच्छा, तब नौ महीने की थी।
छकड़ी के दांत निकाल रही थी, बहुत छोटी बच्ची थी।
अच्छा,
हाँ जी। जब ये बच्ची,
तो माघी मंडी श्री मुक्तसर साहब पंजाब से आपने इस बच्ची को बाई किया था, नौ महीने की बच्ची।
हाँ जी
तो कितने समय से आपके पास है ये?
भाई, अभी जनवरी में थ्री इयर्स पूरे हो जाएंगे इसको मेरे पास।
अच्छा
हाँ जी, और ये जब थी आठ नौ महीने की थी जब ये फोर्टीन जनवरी।
जी, तो लगभग साढ़े तीन साल के आसपास हो गई है।
हाँ जी हाँ जी, साढ़े तीन के साल।
तो हाइट जैसे बता रहे हैं 68, तो इसकी हाइट के अलावा जो उसकी खूबसूरती है, इसकी नेक, इसका फेस, इसकी लेंथ, इसके पैर, किसी तरफ से भी इसको पकड़ लें तो बेहद खूबसूरत है।
हाँ जी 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 भाई, thank you so much.
तो शाहरुख भाई, फार्म पे कितने घोड़ियाँ घोड़े रखते हैं आप?
गुरुदेव भाई, घोड़े तो अभी दो हैं।
जी
एक बच्ची थी अभी मेरे पास समुंदर की, वो भी मुक्तसर लाया था मैं, भराने के लिए ले गए थे पंजाब, तो वो शहरी भाई ने रख ली, उनको बहुत अच्छी लग गई, कहते भाई मुझे दे दो।
जी जी। <laughs> शहरी भाई वो अलबख्श घोड़े वाले जिनके पास दोरोना का बच्चा है।
हाँ जी हाँ जी, जो भटिंडा, हाँ जी हाँ जी, वो शहरी भाई ने ले ली।
जी जी
बाकी फिर मैं कहा चलो दो अपन रख लें अभी, क्योंकि थोड़ी सी अपन ज़्यादा मेंटेन नहीं कर पाते, काम भी रहते हैं काफ़ी।
जी जी।
और मेरा ये मानना है कि शौक़ किया है घोड़ों का तो आपको स्वयं को ही ध्यान रखना चाहिए उसका।
जी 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 जी।
अगर आपने बंदों के हवाले छोड़ दिया ना तो फिर ये चीज़ नहीं तैयार होगी।
जी। ये तो नहीं होगी।
ये तो अब हाथ से ही खाना तो अपने हाथ से ही स्वाद लगता है।
मालिक अगर अपने हाथ पे कम भी डाल दे ना, कम, पूरा चाहे पेट भर के ना भी डाले, फिर भी घोड़ा खुश होके खाता क्योंकि मालिक प्यार से खाना देता है।
हाँ जी। हाँ जी। बस बस बस, वही बात।
तो यही है, घोड़े खाने से नहीं, प्यार से भी पलते हैं।
बस।
जैसे आपने बोला कि मालिक खिलाएगा, मालिक अपने हाथ से तो शाहरुख भाई जैसे मैं बोल रहा था कि खाते हमें शौक होता है, जैसे मैं भी घोड़ा पालता हूँ, आपने इतनी बड़ी बच्ची पाली है, अपने हाथ से आप खिलाते हैं और उसके बाद प्यार से हाथ की थपकी, प्यार की थपकी देते हैं तो घोड़े को बहुत खुशी होती है कि मालिक ने बड़ा प्यार से खिलाया तो उसको लगता भी है। तो इसके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं?
जी। मेरा तो यही मानता है, नौकर एक किलो खिलाए और मालिक तीन पाव खिलाएगा तो घोड़ा तीन पाव से ज़्यादा तैयार होगा।
जी। <laughs>
और पहचानेगा भी आपको, क्योंकि ये तो घोड़े हैं, सुबह सवेरे ही दुआ करते हैं अपने मालिक से कि मेरे मालिक की मगफिरत करिए आप।
जी। जी। वाह।
हर दिन घोड़ा, हर दिन दुआ करते हर दिन ख्वाब भी देखते हैं घोड़े भाई।
मतलब मालिक के लिए दुआ माँगता है। ओ वाह।
जानवरों में घोड़ा ही एक ऐसा जानवर है जो ख्वाब देखता है।
जी।
आप देखना कई बारी इतनी गहरी नींद में होते हैं, आप हाथ भी लगाएँगे ना, वो नहीं उठेंगे, क्योंकि ख्वाब देखते देखते रहते हैं वो।
जी। हाँ। <laughs> ये आपने अच्छी बात बताई कि घोड़े भी ख्वाब देखते हैं।
घोड़े ख्वाब, ये हमारी तो इस्लाम में, मज़हब में, किताबों में मौजूद है कि घोड़ा वाहिद जानवर है जो ख्वाब देखता है।
जी। ओ वाह।
घोड़े को ख्वाब आते हैं और ये गाजी हैं, इनको शोहदा का लकब मिला हुआ है, ये शहीद है, इनको गाली भी नहीं बक सकते आप।
क्या बात क्या बात। वाह। वाह।
जी।
क्या बात क्या बात। बहुत ज़बरदस्त बात बताई कि आपके मुसलमान धर्म में इनको एक बहुत ही ऊँची पदवी दी गई है।
जी जी।
तो इनको ना तो जानवर बोला जाता है, ये तो जैसे फरिश्ते बोला जाता है इनको, गाजी हैं ये तो इनको गाली भी नहीं देनी चाहिए कभी घोड़े को।
जी। ये गाजी हैं गाजी हैं। जिस घर में घोड़ा हाँ जिस घर में घोड़ा होता है, उस घर में शैतान नहीं आता।
ओ वाह,
आप आजमा लेना, जिस घर में घोड़ा होगा, उस घर में शैतान नहीं दाखिल होता है।
क्या बात क्या बात, बहुत खूब बताया। तो शाहरुख भाई ठीक है, फिर मिलेंगे बहुत जल्दी। बहुत मज़ा आया आपसे बात करके, आपकी घोड़ी दोस्तों को दिखा रहे हैं। तो भगवान आपकी घोड़ी की, आपकी सबकी उम्र लंबी करे।
Thank you so much
तो हमेशा मिलते रहेंगे। धन्यवाद।
बिल्कुल बिल्कुल गुरुदेव भाई thank you so much.
Thank you thank you.